नमस्कार मित्रों, गुरुकुल की इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर पंकज कुमार मिश्र एक बार फिर से आपके सामने उपस्थित हूं मृच्छकटिकम् तृतीय अंक को लेकर के। इस तृतीय अंक में हम लोग इसके कथा पक्ष को समझने का प्रयास कर रहे थे और एक प्रारंभिक जो है नाटक उसका उद्घाटन हुआ है, चेट मंच पर है और वो प्रतीक्षा कर रहा है। रात में लगभग आधी रात हो गई है और वह चारुदत्त की प्रतीक्षा कर रहा है कि वो संगीत सुनने के लिए गए हुए थे और अभी तक लौट करके नहीं आए हैं। तो ठीक है, वो ये सारी बात कर रहा होता है और उसी डायलॉग को हम लोग आपस में विमर्श में कर रहे थे, चेट के उस संवाद की व्याख्या कर रहे थे। और ये संवाद इस प्रकार था कि कापि वेलार्य चारुदत्तस्य गांधर्वम श्रोतुम गतस्य, कि संगीत को सुनने के लिए गए हुए आर्य चारुदत्त का बहुत अधिक कितना समय हो गया है, अभी तक वापस नहीं आए हैं, रात आधी हो चली है, अतिक्रामत्यर्ध रजनी, अर्ध रजनी आधी रात अतिक्रामती वो भी खत्म होने को चली है, और अद्यापि ना गच्छति तद्यावत बहिर्द्वारी शालायाम गत्वा स्वप्स्यामि, कि अभी अब जब तक नहीं आ रहे हैं तब तक हम क्या करते हैं कि बहिर्द्वारी शालायाम गत्वा स्वप्स्यामि, कि जो बाहर का जो द्वार है उस द्वार के पास का जो प्रकोष्ठ है, कमरा है, उसमें जाकर के मैं तब तक सोता हूं। अब ये देखिए, थोड़ा सा स्थापत्य की ओर भी ध्यान ले। अब ये जो बहिर्द्वारी शाला है इसके भी उपयोगिता को हमें समझने की आवश्यकता है और तदनुसार हम ये कह सकते हैं, जान सकते हैं कि प्राचीन काल में भी लोग, अब आप इसे या तो सर्वेंट हाउस कहें या मीटिंग प्लेस कहें, जहां पर कोई मिलने के लिए आते होंगे, क्योंकि गेट के बाहर है ना, बहिर्द्वारी शालायाम जो है ना, द्वार के बाहर की जो ये शाला है, प्रकोष्ठ है, तो इस प्रकार की व्यवस्था, इस प्रकार का स्थापत्य रहा होगा घर द्वार बनाने की योजना के अंतर्गत। और आज भी हम लोग देखते हैं, गेस्ट रूम कह लेते हैं या सर्वेंट रूम कह लेते हैं या वेटिंग रूम कह लेते हैं, इस प्रकार की योजना को हम अपने घर बनाने के समय में ध्यान में रखते हैं। मे भी ये भी कह सकते हैं कि जो आज जिसे हम ड्राइंग रूम कहते हैं, मे भी ये ड्राइंग रूम के ही शेप में रहा हो, क्योंकि उस जगह पर यह शयन करेगा जिससे कि चारुदत्त के आने की आवाज यह सुन सके, इसीलिए बाहर के गेट पे आकर के सो जाता है आपको वर्धमानक चेट। इसके बाद चारुदत्त और विदूषक प्रवेश करता है। आप देखेंगे ततः प्रविशति चारुदत्तो विदूषकश्च, चारुदत्त और विदूषक दोनों प्रवेश करते हैं। अब ये जो विदे विदूषक है, इसका नाम पहले भी हम लोगों ने जान रखा है, नाम ये मैत्रेय है, लेकिन जब आप अपने पुस्तक में संवादानुक्रमणिका में देखेंगे तो वहां पर विदूषक लिखा रहता है, लेकिन नाम जो है इसका मैत्रेय है। यह हमें जानना चाहिए क्योंकि प्रायशः Sanskrit के नाटकों के विदूषकों के नाम हमें ज्ञात होने चाहिए, क्योंकि इसे बार बार विविध परीक्षाओं में पूछा जाता है कि मृच्छकटिकम् के विदूषक का नाम क्या है। तो लिखा रहेगा वसंतक, लिखा रहेगा गौतम, लिखा रहेगा माधव्य और लिखा रहेगा मैत्रेय। तो ये चार चॉइस है, एक विकल्प में आपको टिक करना होगा, वो होगा मैत्रेय। चलिए आगे देखिए, चारुदत्त आता है मंच पर, दोनों प्रवेश करता है। एक कोने में आप देखेंगे कि वर्धमानक सो रहा होगा, रंगमंचीय भाषा में वर्धमानक सो रहा होगा। एक्टिंग से उस चीज को एस्टैब्लिश किया जाता है मंच पर कि वो एक अलग घर है, ये एक अलग एंट्री पॉइंट है। चारुदत्त चर्चा करते हुए आ रहा है, यानी चारुदत्त अभी तक घर नहीं पहुंचा है, अभी ये ऑन the way है, रास्ते चल रहा है, अभी घर नहीं पहुंचा है। That means कि मंच पर जब दोनों प्रवेश करेगा तो वो घर नहीं दिखेगा, बल्कि मंच पर ये राह में, मार्ग में चल रहा है। ये कैसे हम जानेंगे? तो अभी जो कन्वर्सेशन से बातें निकल कर आएगी उससे हम एस्टेब्लिश करेंगे कि ये लोग अभी मार्ग में बात करते हुए आ रहे हैं। अहो अहो साधु साधु रेभिलेन गीतम, वाह बहुत सुंदर, रेभिल ने तो बहुत बढ़िया आज गाना सुनाया। और वीणा ही नामा समुद्रोत्थितम रत्नम, और ये जो वीणा है, अब ऐसा प्रतीत तो होता है कि रेभिल ने जो गाना गाया है, गाना तो गाया, कंठ से गाना गाया है, लेकिन साथ में संयोग के लिए, जिसे आम भाषा में हम सहायक यंत्र जो कहते हैं, वाद्य यंत्र, उस रूप में शायद वीणा का प्रयोग था। तो वीणा का प्रयोग किया गया है और उस वीणा की भी प्रशंसा करते हुए चारुदत्त कहता है कि वीणा ही नाम असमुद्रोत्थितम रत्नम, यानी समुद्र से बिना बिना समुद्र से ना निकलने वाले जो रत्न हैं उनमें वीणा है और श्रेष्ठ रत्न है। हमारी पौराणिक परंपरा है जिसमें हम आप सभी जानते हैं कि कुछ रत्न हैं जो कि समुद्र से निकले हैं, चौदह या सोलह रत्न हैं, वे समुद्र से निकले हैं, उन रत्नों में वीणा नहीं है। लेकिन चारुदत्त वीणा का इतना अधिक यहां पर वीणा की प्रशंसा कर रहा है और वो कहता है कि मानो भले ही यह समुद्र से न निकला हुआ रत्न हो, लेकिन वीणा जो है एक अनूठा यंत्र है। क्यों? तो उसी की तारीफ में, उसी की प्रशंसा में चारुदत्त अब श्लोक एक दो जो है वो सुनाएगा और रेभिल के गीत की प्रशंसा के क्रम में हम रेभिल को भी समझ लें कि यह रेभिल है कौन।
ऐसा प्रतीत तो होता है कि रेभिल उसी उज्जैनी का एक गायक है। कदाचित वो चारुदत्त का मित्र हो, चारुदत्त का मित्र रहा हो, क्योंकि जिस प्रकार से एक पूर्वानुराग है रेभिल के प्रति चारुदत्त का, वो ऐसा स्थापित करता है कि कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में रेभिल और चारुदत्त में मैत्री रही हो। श्लोक देखिए वीणा की प्रशंसा में क्या कहता है कि उत्कंठितस्य हृदयानुगुणा वयस्या। ये वयस्य है, मित्र है। किसके? उत्कंठितस्य, जो उत्कंठित यानी उत्कंठा, जो उत्सुकता में रहने वाला है, अनु जो है, वो उसके हृदय के अनुगुण जो है, हृदयानुगुणा वयस्या, मानो हृदय के अनुरूप, हृदय के गुणों के अनुरूप यह वीणा जो है उत्कंठित लोगों के लिए, विरहाकुल लोगों के लिए, क्यूरियस लोगों के लिए, चिंता में डूबे हुए लोगों के लिए मानो यह वीणा क्या है, सखी है, मित्र है, फ्रेंड है। अब जरा देखिए, हम आप आज भी जानते हैं कि सबसे बड़ा जो थेरेपी है वह हमारा संगीत होता है। जो कोई भी व्यक्ति मानसिक अगर व्यथा से पीड़ित तो होता है, अगर वे संगीत सुन लेते हैं तो उनकी वो सारी व्यथा दूर हो जाती है। इसी तरह से प्राचीन काल में भी संगीत जो है वो लोगों के इस प्रकार के सुकून, इस प्रकार की शांति का कारण रहा है। और तभी उस प्रशंसा में ये वीणा की यहाँ प्रशंसा कर रहा है। संकेत के चिरयति प्रवरो विनोद। अब ये बड़ा सुंदर है, संकेत के, यानी अगर किसी प्रेमी या प्रेमिका ने इशारा दिया हो, संकेत दिया हो कि आज हमें मिलना है, और उस मिलन में अगर विलंब होता है, अगर लेट होता है, चाहे प्रेमी या प्रेमिका लेट से पहुँचते हैं, तो मानो उस काल को व्यतीत करने के लिए, उस प्रहर को बिताने के लिए वीणा जो है एक उत्कृष्ट मनोरंजन है, उत्कृष्ट विनोद है। इसमें आपको विरह जो है वह विरह की अनुभूति नहीं होती। संस्थापना प्रियतमा विरहातुराणाम, यानी विरहातुराणाम प्रियतमा संस्थापना। और जो विरह में रहने वाले जो प्रियतम होते हैं, प्रेमी और प्रेमिका होते हैं, उनके लिए भी मानो यह वीणा जो है आश्रय स्थल हो, अर्थात विरह के क्षण में वीणा मानो सहचरी हो। मित्रों, स्वप्न वासवदत्तम के उस घोषवती वीणा के विषय में जानिए कि जब छठे अंक में घोषवती वीणा उदयन को प्राप्त होती है तो उस वीणा के माध्यम से ही अपनी प्रेमिका वासवदत्ता का स्मरण करता है उदयन।
तो हमारे प्राचीन और उसके बाद की यह रचना है, मृच्छकटिकम् भास के बाद की रचना है। तो लगभग 200 वर्ष पूर्व भी वीणा का हम उसी प्रकार प्रभाव देखते हैं और खास करके प्रियतम के मध्य, प्रेमी प्रेमिका के मध्य कहीं ना कहीं वीणा जो है एक संयोजन का कार्य करती है। तो मानो वहां से भी इसको हम एक इनपुट देते हैं कि संस्थापना प्रियतमा विरहातुराणाम और रक्तस्य राग परिवृद्धि करह प्रमोद। और जो रक्त है, आसक्त है, अनुरक्त है, उनके उस प्रेम में वृद्धि करने का यह प्रमोद है, यह वीणा। अर्थात वीणा को सुनने के बाद आपके अनुराग में, आपके राग में, आपके अटैचमेंट में, आपके अट्रैक्शन में, आपके प्रेम में और अधिक वृद्धि करने वाली होती है यह वीणा। वस्तुतः देखिए, ये सारी की सारी चीजें अगर अब हम एक डिबेटेबल टर्म में समझने की कोशिश करें तो ये एक इंडिविजुअल एक्सपीरियंस हो सकता है। समटाइम्स हम ये कहते हैं कि कभी-कभी जो संगीत के जो वाद्य यंत्र होते हैं या गाने जो होते हैं वो विरह को और अधिक बढ़ाता भी है, है ना। उस तो वही चीजें जो है ये बढ़ाने का भी काम करता है, प्यार को और अधिक उभारने की कोशिश करती है या ऐसे जो वाद्य यंत्र होते हैं। तो चाहे प्राचीन काल हो, चाहे मध्य काल हो, चाहे आधुनिक काल हो, इन सारे कालों में संगीत जो है वो बहुत बड़ा संयोजक का काम और हीलर का काम करता है, जिसकी ओर इशारा हम यहाँ चारुदत्त के इस पद्य के माध्यम से देखते हैं। और यद्यपि चारुदत्त के का यह संवाद है, लेकिन जो लेखक हैं जो मृच्छकटिकम् के, वो जिस समाज से बिलोंग कर रहा है उस समाज में भी लोगों में किस प्रकार ऐसे संगीत के वाद्य यंत्र, वीणा आदि का प्रचार प्रसार और प्रभाव है, उसको भी इस पद्य के माध्यम से हम समझ सकते हैं। ठीक है, रेभिल के गीत की प्रशंसा हुई, वीणा की प्रशंसा हुई। अब विदूषक कहता है, भो एहि गृहम गच्छावह। अरे सर चलिए, एहि चलिए, गृहम गच्छावह, अब हम लोग घर चलते हैं। मैंने इसे पहले आपसे कहा था कि मानो ये राह में चलती हुई बातें हैं। क्यों? क्योंकि घर नहीं पहुंचा है, इसीलिए राह में होंगे। और यहां पर भी क्या कह रहा है, गृहम गच्छावह, चलिए हम लोग घर चलते हैं। चारुदत्त लॉस्ट है, विदूषक की बात को वो एक तरह से उसको कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है। और चारुदत्त फिर कहता है, हो सुष्ठु भाव रेभिले न गीतम, वाह क्या सुंदर आज रेभिल ने गाना सुनाया है, मन प्रसन्न हो गया। जिस अभी भावाभिव्यक्ति से मैं आपको बोल रहा हूं, मानो इसमें उसी भावाभिव्यक्ति में यह संवाद है। हम संवाद को केवल अनुवाद मात्र के लिए नहीं देखते। अहो सुष्ठु भाव रेभिले न गीतम, वाह क्या ही सुंदर आज रेभिल ने गाना गाया है, मजा आ गया, आनंद आ गया।
विदूषक अब एक ऐसी टिप्पणी विदूषक करता है जो अपने आप में एक बड़ा ही मानव समाज के ऊपर भी टिप्पणी है, उस समय के समाज के चिंतन के ऊपर भी टिप्पणी है और कई सारी बातों का समाधान है यह। मम तावत द्वाभ्यामेव हास्यम जायते। अरे भाई विदूषक, अरे भाई चारुदत्त जी, मैं आपको क्या कहूं, मुझे तो दोनों ही बातों से हंसी आती है। संगीत के ऊपर भी ये क्वेश्चन मार्क है, लेकिन अभी द्वाभ्याम शब्द जो है इसकी व्याख्या नहीं है। किन दो दोनों से? भाई हम इतना तो समझ आ रहे हैं कि मम तावद हास्यम जायते, कि भाई मुझे तो बड़ी हंसी आ रही है, और उसका कारण जो है वो है द्वाभ्याम, दो चीजों से। अब ये दो चीज कौन है? पीछे तो ऐसी किसी दो चीज की बातें नहीं की गई, लेकिन विदूषक अपने धुन में, अपनी टिप्पणी के मूड में, और विदूषक तो जो भी चीजें हैं बेसिर पैर की बे, बेसिर पैर की बातें बोलता रहता है, उटपटांग बातें करता है, इसलिए उनकी बातों का कोई संबंध, कोई संयोजन नहीं होता। लेकिन जो संवाद है उस संवाद के निहितार्थ को समझना हमारे लिए उतना भी उतना ही आवश्यक है। देखिए दो बातें कौन कौन है। वो कहते हैं स्त्री और पुरुष, दोनों के ऊपर में टिप्पणी कहते हैं कि मुझे स्त्री और पुरुष दोनों से हंसी उत्पन्न होते हैं, लेकिन भाई कौन से स्त्री और कौन से पुरुष, ये ध्यान देना जरूरत जरूरी है। कहते हैं स्त्रिया संस्कृतम पठंत्या, एक तो वो हमें स्त्री पे हंसी आती है, उन स्त्रियों से हंसी आती है जो कि Sanskrit पढ़ रही होती है, और मनुष्येण च काकलीम गायता, और जो पुरुष होते हैं वे पुरुष जो कि सुंदर आवाज में गाना गाता है, मुझे उन दोनों पर हंसी आती है। हम पहले मनुष्येण च काकलीम गायता की बात कर लें कि यह एक प्रकार से भाव रेभिलेन सुष्ठु गीतम जो चारुदत्त का संवाद है उसके ऊपर टिप्पणी हो गई, और इनडायरेक्टली विदूषक ने कह दिया कि मुझे यह संगीत उतना अच्छा नहीं लगा, मुझे यह मजा नहीं आया गाना में, क्योंकि मुझे वो मनुष्य पसंद ही नहीं कि जो सुंदर भाव राग ताल से गाना गाए। दूसरे शब्दों में यदि पुरुष स्त्री गाना गाए तो मुझे पसंद है, लेकिन पुरुष अगर गाना गाए तो मुझे वो पसंद नहीं है। वो कितनों भी अच्छा वो गाना क्यों ना गा ले, लेकिन स्त्रियों की आवाज से पुरुष जो है अपनी क्षमता नहीं दिखा सकता, इसीलिए पुरुष के गान से मुझे हंसी आती है। अब आते हैं मूल विषय, स्त्रिया संस्कृतम पठंत्या। ये तो स्पष्ट हो गया अभी कि मृच्छकटिकम् कालीन समाज में स्त्रियां Sanskrit पढ़ती होंगी, स्पष्ट है, किसी भी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। ऐसे सारे व्यक्तियों को यह एक मिरर है कि जो कहते हैं कि स्त्रियाँ Sanskrit नहीं पढ़ती थी, या Sanskrit जो स्त्रियाँ जो थी वो उनको Sanskrit पढ़ने का अधिकार नहीं था। मृच्छकटिकम् का क्रांतिकारी नाटककर्ता लेखक यदि वह शूद्रक है तो सबके सामने स्पष्ट कहता है कि Sanskrit पढ़ती थी स्त्रियाँ, क्योंकि यदि स्त्रियाँ Sanskrit नहीं पढ़ रही होती तो विदूषक ये कोट ही नहीं करता कि मुझे हँसी आती है अगर स्त्री Sanskrit पढ़े तो। स्पष्ट है। हाँ, अब ये अलग विषय है कि स्त्री Sanskrit पढ़े तो क्यों हँसी आती होगी, ये एक अलग विवेचन का विषय है। लेकिन इसका भी अवकाश, इसका भी उत्तर स्वयं विदूषक देता है। क्यों? तो कहते हैं स्त्री तावत संस्कृतम पठंती दत्त नव नवस नवनस्य दत्त नवनस्येव गृष्टि अधिकम सुसु शब्दम करोति। अब ये बड़ी एक बड़ा ही नेगेटिव टिप्पणी है कि स्त्रियाँ जब Sanskrit पढ़ती हैं तो वो कैसे लगती हैं, ऐसी गाय की तरह लगती है जो पहली बार प्रसूता होती है, अर्थात पहले बार, पहली बार बच्चे को जन्म देने वाली गाय, वो गाय जिनके नाक में रस्सी जो होता है ना, नथ पहना दिए गए हों, वो गाय जिस तरह सू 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 करती रहती है, उसी तरह स्त्री जब Sanskrit पढ़ती है तो ये सू सू शब्द करोती, करती रहती है। अब देखिए दो तीन चीजें हैं, मतलब इसका मतलब ये है कि ये जो विदूषक की जो टिप्पणी है उसका यह भी अर्थ निकाला जा सकता कि Sanskrit पढ़ते हुए स्त्रियों को काफी समस्या होती होगी, स्त्रियों को Sanskrit को फ्लुएंटली बोल पाने में कठिनाई होती होगी, अटक अटक के पढ़ती होंगी। ये सारी संभावनाएँ निकाली जा सकती है इस वाक्य के माध्यम से। और तभी उन्होंने कहा जो पहली प्रसूति गाय की तरह जो है ये सू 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 करती रहती है, इस तरह से प्रतीत होती है और इसलिए मुझे हँसी आती है। एक और चीज है जो कि लेखक की दृष्टि की ओर हम पर टिप्पणी करें कि जब वो दत्त नवनस्येव की बात करती है, करता है लेखक, दत्त यानी पहना दिया गया, दिया गया, नव यानी नूतन, न्यू, नस्य कहते हैं नथ, जो गाय बैल के आप देखते होंगे कि नाक में रस्सी घुसा करके जो बांधे जाते हैं उनको नस्य, यहाँ पर नस्या कहा गया है। अब प्रश्न यहाँ पर यह है, देखिए यहाँ कि सामान्यतया जो देखा गया है कि गाय की नथ नहीं होती, नथ बैल को पहनाया जाता है।
आधुनिक समाज, अगर आधुनिक अगर आप गांव घर में देखें तो बैल हो या भैंस हो, उनको नथ पहनाए जाते हैं, नाक के आर पार से रस्सी निकाल करके और उसे बांधे जाते हैं। गाय को प्रायः परंपरा में हमने व्यक्तिगत आज तक नहीं देखा है। देखा भी होगा तो वो अपवाद रूप में होगा, लोग लगाते भी होंगे तो अपवाद रूप में लगाते होंगे, अन्यथा गाय गायों को नथें नहीं पहनाई जाती। तो क्या उस समाज में गाय को नथ पहनाया जाता था, जाता होगा? यह भी एक उस समाज में जाने का एक सोपान हो सकता है, समझने का तरीका हो सकता है। तो आ गई बात, स्त्री तावत संस्कृतम पठंती दत्त नवनस्येव गृष्टि अधिकम सुसु शब्दम करोति। अब मनुष्य की भी बातें कर रहा है कि मनुष्य कैसा लग रहा है, कि मनुष्य जब गाना गाता है तो कैसे, कि मनुष्योपि काकलीम गायन, अर्थात मनुष्य भी जब सुंदर सुर में, सुंदर लय में, सुंदर ताल में, सुंदर आवाज में गायन करता है तो शुष्क सुमनोदाम वेष्टितः, सूखे फूलों की पंक्तियों वाली जो माला है उस माला को पहने हुए वृद्ध पुरोहित इव, बूढ़े पुरोहित के समान मंत्रम जपम दृढ़म न रोचते, जिस प्रकार मंत्र का जप करता हुआ वह बूढ़ा पुजारी अच्छा नहीं लगता, उसी प्रकार ये मनुष्य भी अच्छा नहीं लगता। तो देखिए, सूखे हुए फूलों की माला पूरी तरह से हमारे सामने उस समाज के दृश्य चित्र को उपस्थित कर दे रहा है कि मंदिर के जो पुजारी होते होंगे या वृद्ध पुरोहित जो होंगे होते होंगे, भले ही वो मंत्र जप रहे होंगे और गर्दन में सूखे फूलों की, बासे फूलों की माला पहने हुए होंगे। ये सारी चीजें जो है उस समाज के यथार्थ चित्र को, लोक व्यवहार को, लोगों की जीवन शैली को, लोगों की वंचना, लोगों की वर्जना, लोगों के जो मनोभाव है, उन सबको हमारे सामने चित्रित करता हुआ प्रतीत तो होता है। एक विदूषक के इस संवाद ने कई सारी बातों का उद्घाटन हमारे सामने किया है जो विवेच्य है। हम केवल पद्यों की व्याख्या में उलझे रहते हैं, हम गद्य छोड़ देते हैं, और ये सबसे बड़ा दुख का विषय हमारे सामने होता है। अस्तु, चारुदत्त पूछता है, क्योंकि जब ये टिप्पणी हुई ना, ये टिप्पणी अनुकूल नहीं है, रोचक नहीं है, मन को बहाने वाली नहीं है, बड़ा जिसको हम कहते हैं ना कटु भाव में कहा गया यह हास्य है। इस हास्य में हास्य कम, कटुता ज्यादा दिखाई देती है। चारुदत्त कहता है वयस्य सुष्ठु खल्वद्य गीतम भावरे भिलेन। देखिए, the third time, third time Charudatta repeatedly एक ही बात सामने रख रहा है कि रेभिल ने बहुत ही सुंदर गाना गाया। व्यक्ति एक ही बात को बार बार क्यों कहता है? दो कारण होते हैं। या तो वह उसको इतना अधिक लगा कि उस दुनिया से वो बाहर नहीं निकल पा रहा है। और या नहीं तो जिससे संवाद कर रहा है उस संवाद पर अगर उसकी हाँ या ना नहीं आती है तब वो सुनाता, बार बार बोलता है कि रेभिल ने बहुत सुंदर गाना गाया, रेभिल ने बहुत सुंदर गाना गाया। और इसका कारण भी आगे निकल आता है कि चूंकि मैत्रेय ने, विदूषक ने चारुदत्त के उस कथन के ऊपर में कोई टिप्पणी नहीं की, इसीलिए चारुदत्त यह कह के उसको पूछना पड़ा कि न च भवान परितुष्ट, क्या आप आ, संतुष्ट नहीं हैं क्या रेभिल के गाने से? भाई मित्र विदूषक, मैं तो रेभिल के गान में डूब गया हूं, मुझे तो बहुत ही सुंदर लगा, क्या आपको पसंद नहीं आया? ध्यान रखिए, मैं पुनः अभिज्ञान शाकुंतलम के पंचम अंक में जाऊंगा, जब हंसपदी का गाना गाती है और अंतःपुर में गाना गा रही होती है और विदूषक और जो दुष्यंत है वो बाहर खड़े उस गाना को अपने भवन में, राजभवन में उस गाना को सुन रहा होता है। और जब कोई टिप्पणी नहीं आती है तो विदूषक पूछता है दुष्यंत से कि श्रुतम भवता, आपने सुना यह गाना, यह आपके ऊपर ही टिप्पणी है। तब जाकर के वो भी कहता है, अहो राग परिवाहिनी गीते, आह क्या सुंदर, कितने सुंदर राग की धारा को प्रवाहित करने वाली यह गीतिका है। तो मोर और लेस सिचुएशन वही है, अंतर यह है कि वहां की मनोदशा भिन्न है और यहां की मनोदशा भिन्न है। फिर चारुदत्त शुरू हो जाता है उस रेभिल के गान की प्रशंसा में। रक्तम च नाम मधुरम च समम च स्फुटम च भावान्वितम च ललितम च मनोहरम च। मित्रों, इससे पहले भी हम लोगों ने एक शब्द पढ़ा था रक्तस्य, और वहां रक्त का अर्थ हमने लिया था अनुरक्त, आसक्त। यहां पर जो रक्तम शब्द है, यहां पर भी इसका अर्थ भिन्न हो जाएगा। ना तो ये अनुरक्त है, ना आसक्त है, ना ही रक्त का अर्थ लाल है। यहां रक्त का अर्थ है राग युक्त, अर्थात जो राग जिस राग में गाया, राग युक्त है, आसक्ति युक्त है। एक तरह से कह सकते हैं कि अपनी ओर अट्रैक्ट करने वाला, खींचने वाला यह रक्त है, अर्थात रक्त शब्द का अर्थ होगा। एक और चीज मैं रिपीट कर रहा हूं इस पंक्ति को, रक्तम च नाम मधुरम च समम स्फुटम च भावान्वितम च ललितम च मनोहरम च। अगर च च च की इस पुनरावृत्ति को ध्यान दे तो हमारे Sanskrit साहित्य परंपरा में इस च को लेकर के यजुर्वेद के एक अध्याय का नाम चमकाध्याय पड़ गया। वहां पर भी च च च च च का खूब प्रचुर प्रयोग है। इसी तरह से भर्तृहरि का जो नीति शतकम है और जो वैराग्य शतकम है, उस नीति शतकम और वैराग्य शतकम के दूसरे पद्य में आप आखिरी वाक्य में जाएं, धिक्तम च ताम च मदनम च इमाम च माम च, तो ये च का इतना सुंदर प्रयोग है, इतना अनूठा प्रयोग है कि कभी-कभी हमारे मन को आकृष्ट कर लेता है और ये च का प्रयोग है जो एक प्रकार से रागानुराग उत्पन्न करता है। तो क्या कह रहे हैं, रक्तम च नाम, अर्थात जो गान सुना है भाविल भाव ने जो जो भाव रेभिल ने रेभिल ने जो गीत सुनाया वह गीत क्या है, रक्तम च, यानी राग युक्त है, मधुरम मधुर है, मीठा है, कर्णप्रिय है, श्रवणप्रिय है, समम अर्थात उतार चढ़ाव के समभाव से युक्त है। गान में हम उतार चढ़ाव लेते हैं, उनके समभाव से युक्त है। स्फुट है अर्थात एक एक शब्द, एक एक जो उनके वर्ण हैं, जो राग वो प्रवाहित करना चाहते हैं वो क्लैरिटी के साथ है, स्पष्ट है। भावान्वितम च, भाव युक्त है, अर्थात जिस भाव से गाया जा रहा है, श्रृंगार के भाव से गाया जाएगा तो मन में श्रृंगार की भावना उत्पन्न होगी, विरह के भाव से गाया जाएगा तो विरह की भावना उत्पन्न होगी। और जिस प्रकार राग शिवरंजनी में गा करके हम अपने को एक पूरी तरह से उसमें लेके चले जाते हैं, एक विरह में चले जाते हैं मानो, तो उस प्रकार के भाव से युक्त है यह गान रेभिल का। ललितम, ललित शब्द जो है लल धातु से बना हुआ इतच प्रत्यय के साथ ही ललित बनता है, जिसका मतलब ये होता है आकर्षण, खींचने वाला, पूरी तरह से मतलब आकर्षित करने वाला, और मनोहरम चा, मन को सदैव प्रसन्न करने वाला, मन को हरण करने वाला यह गान था जो रेभिल ने गाया। किम वा प्रशस्त वचनैर बहुभिर्मदुक्तैर अंतर्हिता यदि भवेद् वनितेति मन्ये। और जिस प्रकार से उन्होंने इस गान को मेरे सामने प्रस्तुत किया है, ऐसा लग रहा है कि रेभिल के रूप में मेरे हृदय में वनिता ही प्रविष्ट हो गई है, अर्थात कोई स्त्री, कोई नारी ही प्रविष्ट हो गई है। पुनः देखेंगे कि वहां पर एक और, यानी जो मैंने कहा था कि मनुष्य पुरुष का गाया उतना अच्छा नहीं लगता जितना कि स्त्री का गाया अच्छा लगता है, और चारुदत्त भी उसी प्रकार मानो रेभिल के गान को एक वनिता सदृश, स्त्री के सदृश मान रहा है। तो मित्रों, हम इन सारे विषयों को, इन सारी चीजों को आगे भी अपनी चर्चा में लेकर के चलेंगे और इसे जानेंगे कि किस प्रकार ये मृच्छकटिकम् हमारे लिए एक अपवाद रूप और एक अत्यंत सुंदर नाटक है। आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।